HardHatEngineer hindi में आपका स्वागत है। मैं हूं वरुण पटेल। इस वीडियो में मैं आपको सात प्रकार के Pipe Support के बारे में बताने वाला हूं। इस वीडियो में हम shoe support, saddle support, clamp support, U-bolt support, Cardel जिसको Wear Pad भी बोलते हैं, Trunnion जिसको Dummy Support भी बोलते हैं, एंड Special Pipe Support के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आप इस सपोर्ट के बारे में जानना चाहते हैं तो देखते रहिए ये वीडियो लास्ट तक। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि please subscribe to my channel. इससे क्या होगा कि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा तो उसको आपका नोटिफिकेशन मिलेगा। साथ में इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं शू टाइप सपोर्ट को। अभी जो ये शू टाइप सपोर्ट होता है ना, बहुत ही कॉमन है और आपको हर जगह देखने को मिलेगा। ये सपोर्ट में क्या होता है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पाइप है और इसके नीचे ये जो है ये इसको Shoe Support, Shoe Support बोलते हैं, ठीक है। इसको कैसे बनाते हैं तो आई बीम होता है, उसको बीच में से कट करके इसको इसकी हाइट के हिसाब से इसको कट करके पाइप के साथ, इसमें दो दो टाइप से होता है। एक तो डायरेक्ट पाइप के साथ वेल्ड कर सकते हैं जैसे कि यहाँ मैंने दिखाया है, और दूसरा कि एक Wear Pad लगाते हैं। यहाँ पे ये देखिए एक पैड है, उसके साथ वेल्ड करके फिर इसको जो पैड को है पाइप के साथ वेल्ड करते हैं। ऐसा क्यों करते हैं कि जो ये मटेरियल होता है, ये, ये सपोर्ट का मटेरियल और पाइप का मटेरियल कभी-कभी कंपेटेबल नहीं होता है। तो जो ये Wear Pad होता है उसका मटेरियल क्या होता है कि जो पाइप का मटेरियल होता है सेम मटेरियल होता है, तो उसी मटेरियल से इसको पैड को कट करके पहले इसको ये शू को लगा देते हैं, उसके बाद सपोर्ट को पाइप के साथ वेल्ड कर सकते हैं। अभी ये सपोर्ट का फंक्शन कैसा होता है कि ये जो सपोर्ट है ये पाइप को डाउनवर्ड मूवमेंट को प्रिवेंट करता है, मतलब सैग नहीं होने देगा। बाकी ये वर्ट ये एक्सियल मूवमेंट और ट्रांसवर्स मूवमेंट जो होता है यहाँ पे, मतलब पाइप आगे पीछे घूम सकता है। अगर यहाँ पे गाइड नहीं लगाया हुआ है तो ये आगे पीछे आजू बाजू में हो सकता है या आगे पीछे हो सकता है ये एक्सियल डायरेक्शन में। तो ये है Shoe Support. अभी जो नेक्स्ट सपोर्ट है उसको Saddle Support बोलते हैं। अभी Saddle Support कब यूज़ होता है कि जब लार्ज डायमीटर पाइप होता है तो उसको आप डायरेक्ट पाइप रैक पे या तो ट्रैक पे रेस्ट नहीं कर सकते, ठीक है। तो उस केस में क्या होता है कि आप ये पूरा फैब्रिकेटेड सपोर्ट रहता है। देखिए यहाँ पे बहुत सारे स्टिफनर्स लगाए हुए हैं ये सपोर्ट को बनाने के लिए, जो स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं और पाइप को प्रॉपर गाइड और उसको रेस्ट देने के लिए। तो ये फैब्रिकेटेड सपोर्ट है, इसमें काफ़ी टाइम जाता है बनाने में। उसके बाद ये ऐसे जैसे पहले अपना वियर वाला Wear Pad बोला था ना मैंने, ऐसा ही इसमें भी Wear Pad होता है कि जिसका मेटलर्जी, ये जो पाइप की मेटलर्जी है उससे मैच होता है, और नीचे का जो बाकी सारा मटेरियल होता है वो स्ट्रक्चरल स्टील होता है कॉस्ट सेविंग के लिए। तो ये डिफरेंट मटेरियल होता है और ये Wear Pad का जो मटेरियल होता है पाइप के साथ कंपेटेबल होता है और उसी के साथ उसको वेल्ड किया जाता है। मतलब ये स्ट्रक्चरल स्टील को आप पाइप के साथ वेल्ड नहीं करते हैं।
अभी जो थर्ड सपोर्ट है वो है Clamp support. अभी Clamp support इसका नाम ही है, देखिए यहाँ पे ये क्लैंप है, ये पाइप को क्लैंप पाइप को क्लैंप कर देता है। मतलब ये जहाँ पे आप पाइप के साथ वेल्डिंग नहीं कर सकते, जैसे कि नॉन मेटालिक piping हो गया, ठीक है, और कभी-कभी इंसुलेशन पाइप होता है तो इंसुलेशन के बाहर जो सपोर्ट लगता है वो क्लैंप टाइप होता है। मतलब पाइप है उसके ऊपर इंसुलेशन है और उसके ऊपर जो सपोर्ट लगता है वो कभी-कभी क्लैंप टाइप होता है। यूजुअली नॉन मेटालिक piping होता है, उसमें आपको Clamp support देखने को मिलेगा। अभी इसमें क्या होता है कि ये पाइप के साथ क्लैम्प का आपका डायरेक्ट कांटेक्ट को प्रिवेंट करने के लिए कभी-कभी यहाँ पे नॉन मेटालिक या तो फिर मेटालिक थिन लाइनिंग प्लेट होती है उसको यूज़ करते हैं। और ये जो सपोर्ट होता है वो आपका नीचे जो प्राइम सेकेंडरी सपोर्ट्स रहते हैं, स्ट्रक्चर रहेगा या तो पाइप रैक रहेगा, उस पर रेस्ट हो जाता है और वहाँ पे उसका या तो गाइड है तो वेल्ड होता है, इसके डिपेंडिंग उसकी जो क्या रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से ये होता है। अगर आप piping के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं या तो कंप्रेसर पंप के बारे में ज़्यादा जानना, Piping Drawings के बारे में जानना चाहते हैं तो आप मेरी वेबसाइट HardHatEngineer पे जा सकते हैं। वहाँ पे बहुत सारे प्रैक्टिकल कोर्सेज हैं जो कि आपकी लर्निंग को काफ़ी एडवांस कर सकते हैं, तो विजिट करना ना भूलिए। लिंक मेरी जो वीडियो है उसकी डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। अभी जो नेक्स्ट सपोर्ट है वो है U-bolt Support. अभी ये जो U-bolt Support होता है वो most common type of support आपको नॉर्मली नॉन इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन में भी आपको ये देखने को मिलेगा कि एक यू बोल्ट होता है जिसको पाइप के ऊपर से लगा के यहाँ पे नीचे स्ट्रक्चरल मेंबर होता है उसके साथ इसको बोल्ट कर देते हैं। तो ये पाइप को एज ए गाइड गाइड भी फंक्शन करता है, सपोर्ट तो देता है, मतलब यहाँ पे नीचे सेकेंडरी सपोर्ट डेफिनेटली आपका रहेगा जिसके ऊपर पाइप रेस्ट होगी, और ये उसको पाइप को मूवमेंट को प्रिवेंट करेगा। और इससे क्या होगा कि मतलब ये जहाँ से यहाँ पे क्लैंप हो गया तो ये ऊपर नीचे नहीं हो सकता है, जस्ट इसमें एक्सियल मूवमेंट पॉसिबल है, तो it will work as a guide also. जो नेक्स्ट सपोर्ट है वो है कार्डल या तो Wear Pad Support. ये बहुत ही सिंपल सा सपोर्ट होता है जिसमें क्या होता है कि जब पाइप को एडिशनल मतलब सपोर्ट की ज़रूरत नहीं रहती है, बट उसको जहाँ पे वो सपोर्ट के साथ रेस्ट होता है वहाँ पे आपको उसका डायरेक्ट कांटेक्ट प्रिवेंट करने के लिए आप उसमें एक Wear Pad लगा देते हैं। मतलब जब भी पाइप आपको पता होगा कि प्रोसेस पाइप होती है उसको टेम्परेचर के बेसिस पे उसमें मूवमेंट आती है, तो ये श्रिंक भी होता है, एक्सपांड होता है। इससे क्या होगा, अगर यहाँ पे नीचे डायरेक्ट सपोर्ट पे रेस्ट है तो जहाँ पे रेस्ट होगा वहाँ पे पाइप में वियर हो सकता है, ठीक है, और दूसरा कोरोजन भी हो सकता है। तो वो सब प्रिवेंट करने के लिए एक एडिशनल यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पैड लगाया हुआ है और पैड को फिर पाइप के साथ वेल्ड करके यहाँ पे जो पैड है वो आपका पाइप रैक के ऊपर रेस्ट हो जाएगा। अभी यहाँ पे जो ये हॉल है उसको विप हॉल बोलते हैं। नॉर्मली जब भी कोई भी Wear Pad लगता है इसमें, या तो आगे हमने जितने भी सपोर्ट देखे जहाँ पे भी Wear Pad लगेगा वहाँ पे ये विप हॉल होता है। उसका फंक्शन क्या होता है कि जब भी आप वेल्डिंग करोगे तो उसमें से जो गैसेस है वो आउटसाइड हो जाती है। जब आपका ये वेल्डिंग खत्म हो जाएगा तो आपकी पैड की टेस्टिंग के लिए भी यूज़ होता है। आपकी Wear Pad की टेस्टिंग करके आप इसको सील कर देते हैं ताकि इसमें पानी ना जाए।
नेक्स्ट सपोर्ट है वो है टूनियन या तो Dummy Support. अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं टूनियन को Dummy Support क्यों बोलते हैं, तो क्या होता है कि जब भी पाइप होती है, यहाँ पे देखिए ये अपनी पाइपलाइन है, ठीक है, उसको यहाँ पे एक डमी पाइप वेल्ड किया हुआ है सपोर्ट देने, एडिशनल सपोर्ट देने के लिए, उसके लिए इसको Dummy Support भी बोलते हैं। इसका फंक्शन क्या होता है, जैसे कि वर्टिकल पाइप यहाँ से ऐसे ऊपर आ रहा है तो ये टूनियन यहाँ पे लगाने से उसको यहाँ पे रेस्ट मिल जाता है। सिमिलरली यहाँ पे भी देखिए, ये आपका ये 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 सेकेंडरी सपोर्ट्स है, ये आपका प्राइमरी सपोर्ट है, यहाँ पे पाइप है उसको डायरेक्ट वेल्ड किया हुआ है और इसको लोड नीचे ट्रांसफर कर देगा। वर्टिकल लाइन में भी आप ऐसा टूनियन देखे होंगे जिसको ये पाइप को इन बिटवीन रेस्ट करने के लिए, अगर लेंथ काफ़ी लंबी है तो वर्टिकल पाइप में ऐसे या तो डबल या तो सिंगल टूनियन आपको देखने को मिलेंगे। अभी ये इस टूनियन का कैसा होता है कि ये पाइप के साथ तो वेल्ड होता होता है, बट वेल्ड आप एल्बो के साथ भी एडिशनल सपोर्ट के लिए उसको वेल्ड कर सकते हैं। लास्ट सपोर्ट है इस वीडियो का जिसको Special Pipe Support बोलते हैं। अभी इसको Special Pipe Support क्यों बोलते हैं कि हमने जो आगे देखी वो कमोडिटी सपोर्ट्स है, मतलब नॉर्मली उसके कैटलॉग्स होते हैं और उसके हिसाब से उसको मास मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है, क्योंकि बहुत सारी लाइन में सिमिलर टाइप के सपोर्ट्स लगते हैं, साइज अलग अलग रहेगी बट डिज़ाइन सेम रहेगी। अभी Special Pipe Support कैसा होता है कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा लोड है और आपको कॉम्प्लेक्स सपोर्ट्स की रिक्वायर्ड होती है तो वो पर्टिकुलर एक लोकेशन के लिए डिज़ाइन होता है और वहाँ पे उसको लगाया जाता है, तो इसके लिए उसको Special Pipe Support बोलते हैं। नॉर्मली आपको रिएक्टर की लाइन हो गई, कंप्रेसर की लाइन होगी, जैसे क्रिटिकल इक्विपमेंट्स है जहाँ पे बहुत ज़्यादा लोड है piping के ऊपर और जहाँ पे स्पेशल डिज़ाइन की रिक्वायरमेंट है, वहाँ पे आपको ये टाइप के सपोर्ट्स देखने को मिलेंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप piping की Ebook Download करना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप इस Ebook में से काफ़ी सारी डिटेल piping के बारे में जान सकते हैं। Please like and share this video and don't forget to subscribe. जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा। See you soon with new video. Good bye, take care.